मित्रों, भगवान श्रीकृष्ण कहतेहैंइन चार परिस्थितियों में स्त्री से कभी प्रेम नहीं करना चाहिए, चाहे वह कितनी भी प्यारी तथा सुंदर क्यों न हो। मित्रों, एक बार की बात है, देवमुनि नारद पृथ्वी लोक का भ्रमण कर रहे थे। तभी उन्होंने देखा कि पृथ्वी लोक पर सभी स्त्री तथा पुरुष प्रेम में विलीन थे। तभी उन्होंने अपने मन में विचार किया कि मनुष्य को यह नहीं पता कि किन परिस्थितियों में स्त्री से प्रेम करना चाहिए तथा कौन सी परिस्थितियों में प्रेम नहीं करना चाहिए। तभी देव मुनि नारद भगवान श्री कृष्ण के पास जाते हैं। तब भगवान श्री कृष्ण जमुना जी के किनारे विचरण करते रहते हैं। देव मुनि नारद को देखकर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, आइए, आपका स्वागत है। आज आप किस प्रयोजन से आए हैं? तब देव मुनि नारद कहते हैं, हे प्रभु, मैं अभी अभी देखकर आ रहा हूँ कि जितनी भी स्त्रियां तथा पुरुष हैं, सभी प्रेम में विलीन रहते हैं। वह ना कोई स्थिति देखते हैं और ना कोई मान मर्यादा को समझते हैं। तो हे प्रभु, मैं आपसे यह जानने के लिए आया हूँ कि पुरुषों तथा स्त्रियों को कौन सी परिस्थितियों में प्रेम नहीं करना चाहिए। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, इस संसार में प्रेम तो सभी करते हैं, यहाँ तक कि प्रेम के भूखे तो ईश्वर भी होते हैं, किंतु लोगों को प्रेम करते समय कुछ चीजों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। हे देव मुनि नारद, आज आपने बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न किया है। इस प्रश्न से सभी स्त्रियों तथा पुरुषों को पता चल जाएगा कि कौन सी परिस्थितियों में प्रेम नहीं करना चाहिए और कौन सी परिस्थितियों में प्रेम करना चाहिए। तब देवमुनि नारद कहते हैं, हे प्रभु, आपसे निवेदन है कि आप अति शीघ्र बताइए। फिर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, इस प्रश्न को जानने से पहले आपको प्राचीन काल की एक कथा सुनाता हूँ। दोस्तों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जो स्त्री तथा पुरुष इस कथा को मन और ध्यान लगाकर पूरा सुनते हैं, वह समझ जाते हैं कि कौन-कौन सी परिस्थितियों में प्रेम नहीं करना चाहिए। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देवमणि नारद, प्राचीन काल की बात है, एक नगर में अर्जुन नाम का राजा राज्य करता था। राजा अर्जुन बड़ा ही धर्मात्मा और सत्यवादी राजा था। उसके राज्य में ना कोई गरीब था और ना ही कोई भूखा प्यासा रहता था। राजा अर्जुन के यहाँ एक ब्राह्मण था, जिससे बिना कोई काम करवाए ही राजा उसे मंत्री जितना वेतन दिया करते थे। मित्रों, जब वह ब्राह्मण बूढ़ा हो गया तो उसने अपनी पत्नी से कहा, हे प्रिय, हमको बिना काम के राजा का धन खाते खाते जीवन बीत गया, हमसे कोई काम नहीं लिया। राजा साहब वेतन तो हमें एक मंत्री के बराबर देते हैं, लेकिन वह कोई काम हमसे नहीं करवाते हैं। हम चाहते हैं कि हम राजा के एहसानों से मुक्त हो जाएं और मुक्त हम तभी हो पाएंगे जब राजा हमसे कोई काम करवाएंगे। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, यह सोचकर वह ब्राह्मण सीधा राजा के दरबार में गया और बोला, हे महाराज, आपका वेतन खाते खाते हमें बहुत वर्ष बीत गए हैं।
परंतु आज तक आपने हमसे नौकरी का कोई काम नहीं लिया है, हम ऊपर जाकर भगवान को क्या मुंह दिखाएंगे। इसलिए हमारी आपसे यह इच्छा है कि आप हमसे कोई काम करवाएं जिससे हमें अपने आप पर कोई उधार चढ़ा हुआ महसूस ना हो। दोस्तों, ब्राह्मण की बात सुनकर राजा अर्जुन कहने लगा, देखिए ब्राह्मण जी, वैसे तो हमारी यह प्रतिज्ञा है कि हम किसी ब्राह्मण से कोई काम नहीं कराते, लेकिन आज आप ज्यादा कह रहे हैं तो हम तुम्हें एक काम बता रहे हैं, आप उसे कर लेना। आप हमारे काम के रूप में गंगा स्नान कराओ और छोटे से डब्बे में हमारे लिए भी गंगाजल लेते आना, यही आपकी नौकरी होगी। दोस्तों, राजा की बात सुनकर ब्राह्मण बड़ा खुश हुआ। वह तुरंत अपने घर आया और अपनी पत्नी से बोला, हे भाग्यवान, आज मैं राजा के कहने से गंगा स्नान करने जा रहा हूँ। ब्राह्मणी बोली, हे स्वामी, यदि आप गंगा स्नान के लिए जाओगे तो मैं आपके जाने के बाद अन्न जल कैसे ग्रहण करूंगी? आप तो जानते ही हैं कि मैं आपके दर्शन किए बिना अन्न ग्रहण नहीं करती हूँ। तब ब्राह्मण कहता है कि देखो, मैं अपनी एक तस्वीर दीवार पर बना देता हूँ, तुम इस तस्वीर के दर्शन करके भोजन कर लिया करना, तीन चार दिन की ही तो बात है, फिर तो मैं आपस आऊंगा। इतना कहने के बाद ब्राह्मण देव गंगा स्नान करने को चल दिए। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, जाते जाते वह राजा से कह गया कि मेरी पत्नी घर पर अकेली है, आप उसकी खबर लेते रहना। तब राजा ने कहा, हे ब्राह्मण जी, आप किसी बात की चिंता न करें, मैं आपकी पत्नी की खबर लेता रहूंगा। इतना कहकर वह ब्राह्मण तो गंगा स्नान करने को चला गया। इस दौरान राजा अर्जुन ब्राह्मण के घर की देखभाल करने के लिए एक चक्कर रोज उसके घर पर लगा आते थे। अब धीरे धीरे कई दिन बीत गए पर ब्राह्मण जी गंगा स्नान करके अभी तक नहीं लौटे। आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, एक दिन की बात है, उस ब्राह्मण के घर के पड़ोस में आग लग गई। लोगों ने आग को बुझाने की बहुत कोशिश करी लेकिन आग नहीं बुझ पाई। अब तो धीरे धीरे आग ब्राह्मण जी के घर में पहुंच गई। उस समय वह ब्राह्मणी घर के अंदर दीवार पर बनी अपने पति की तस्वीर के दर्शन कर रही थी। आग जब पूरे घर में फैल गई तो वह ब्राह्मणी अपने पति की तस्वीर के आगे खड़ी हो गई। सोचने लगी, कहीं मेरे पति की तस्वीर आग में ना जल जाए। लेकिन उस तस्वीर के साथ ही साथ ब्राह्मणी भी जलकर मर गई। राजा को जब खबर मिली तो राजा भागता हुआ आया और ब्राह्मणी को मरा देखकर उसे बड़ा दुख हुआ। सोचने लगा, यह क्या हो गया, अब वह ब्राह्मण मुझसे पूछेगा तो मैं उसे क्या जवाब दूंगा। मित्रों, आगे श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, राजा इसी सोच में बैठा था कि इतने में गंगा स्नान करके ब्राह्मण भी लौट आए। घर जाकर उसने देखा कि आग में जलकर ब्राह्मणी मर चुकी है।
तो वह क्रोधित हो उठा और राजा से बोला, हे महाराज, गंगा स्नान को जाते समय मैं आपसे कहकर गया था कि मेरी पत्नी की खबर लेते रहना, लेकिन आपने मेरी पत्नी की खबर नहीं ली, इसलिए वह आग में जल कर मर गई। मैं तुम्हें श्राप अवश्य दूंगा। दोस्तों, ब्राह्मण देव को क्रोधित देखकर राजा हाथ जोड़कर बोला, हे ब्राह्मण देव, इसमें मेरा कोई दोष नहीं है, मैंने आपकी पत्नी की खबर ली थी, लेकिन आपकी पत्नी दीवार पर बनी हुई तस्वीर को बचाने के लिए घर से बाहर ही नहीं निकली, इसलिए वह जल गई। अब जो होना था वह तो हो गया, आप अपने क्रोध को शांत कीजिए, मैं आपकी पत्नी को जीवित करने का प्रबंध करता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, आप बस हमें एक महीने का समय दीजिए। इतना कहकर राजा ने ब्राह्मणी की लाश को तेल में रखवा दिया और कहा कि आप एक महीने का इंतजार करें। राजा अर्जुन अपना राजकाज मंत्री के भरोसे छोड़कर अमृत की तलाश में चल दिया। कई दोनों के बाद चलते चलते राजा एक गांव में पहुंचा। वहां एक घर के द्वार पर चबूतरा बना हुआ था। विश्राम करने के लिए राजा उस चबूतरे पर बैठ गया। उस घर में एक बूढ़ी माँ और बहू दो प्राणी रहते थे। बूढ़ी माँ का बेटा बहुत दिनों से काम के लिए बाहर चला गया था, लेकिन जब से वह गया तब से घर लौटकर नहीं आया था। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, बूढ़ी माँ का बेटा देखने में एकदम राजा अर्जुन की तरह लगता था। राजा को द्वार पर बैठा देख वह स्त्री उन्हें अपना पति समझ बैठी। उसने अपनी सास से कहा, हे माँ, द्वार पर बैठा व्यक्ति ऐसा लगता है जैसे वह हमारा पति हो। यह सुनकर के बूढ़ी माँ भी दौड़कर घर से बाहर द्वारा पर आई और राजा को ही अपना बेटा समझकर उससे लिपट कर रोने लगी। कहने लगी, बेटा तू इतने दिनों तक कहाँ था? तेरी याद करते करते मैं तो बूढ़ी हो गई और बहू भी दिन रात तेरे बारे में सोचकर व्याकुल रहती थी, पर तूने आज तक हमारी खबर नहीं ली। उस सास और बहू की बातें सुनकर राजा गहरी सोच में पड़ गया कि कैसी बला मेरे गले पड़ गई है। मैं तो अमृत की तलाश में निकला था, पर यहाँ किस मुसीबत में मैं फंस गया हूँ। राजा ने उन्हें समझाया कि देखो, मैं तुम्हारा बेटा नहीं हूँ, तुम्हें धोखा हो गया है, तुम्हारा बेटा कोई और है। तुम अपने बेटे का पूरा हाल मुझे बताओ, मैं तुम्हारे बेटे को ढूंढ कर लाऊंगा। बूढ़ी माँ कहने लगी, बेटा मेरा पुत्र चौदह वर्ष की उम्र में अपना विवाह करके चला गया था और आज पच्चीस वर्ष हो गए हैं। उसकी पत्नी उसकी चिंता में सूख कर पतली हो गई है, वह अभी तक लौटकर नहीं आया। राजा कहने लगे कि तुम्हारा बेटा किस देश में रहता है, क्या आपको कुछ अता पता है? बूढ़ी माँ ने जवाब दिया, महाराज, दक्षिण दिशा राज्य में एक वीर प्रताप नाम का राजा है, जो एक किलो सोना रोज गरीबों को दान करता है। उसी राजा के पास मेरा बेटा नौकरी करता है।
भोला उसका नाम है। राजा अर्जुन बूढ़ी माँ और उसकी बहू को दिलासा देकर वहां से चले गए कि बहुत जल्द तुम्हारा बेटा तुम्हारे पास आ जाएगा, तुम चिंता न करो। थोड़ा आगे जाकर राजा अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण को अपने मन में याद किया। तभी उनके समक्ष एक पुष्पक विमान आ गया। दोस्तों, वह पुष्पक विमान देखने में अति सुंदर था। वह ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जैसे सोने का हो। फिर राजा उस पुष्पक विमान पर सवार होकर के अति शीघ्र राजा वीर प्रताप के राज्य में पहुंच गया। उसने राजा के महल के द्वार पर अपना पुष्पक विमान उतरा और द्वारपालों से कहा कि हे द्वारपालों, भोला नाम के एक व्यक्ति को बुला दो जो राजा का सेवक है। मैं उनके गांव से आया हूँ, मेरा नाम अर्जुन है। द्वारपालों ने जैसे यह खबर भोला को दी तो भोला तुरंत भागता हुआ द्वार पर आया और अर्जुन को अपने कक्ष में बुलाकर ले गया और उसकी खूब खातिरदारी करी। राजा अर्जुन ने बताया, हे भाई, जब से तुम अपने घर से चले आए हो तब से तुमने अपनी सूरत तक नहीं दिखाई है। तुम्हारी माँ और पत्नी का रो रो कर बुरा हाल है। अब जल्दी से जल्दी आप जाकर अपनी माँ और पत्नी से मिलिए। दोस्तों, तब भोला कहता है, हे मित्र, क्या बताऊं, राजा साहब मुझे यहाँ से जाने ही नहीं देते, ना तो वह मुझे छुट्टी देते हैं और ना इस्तीफा लेते हैं, मैं क्या करूं? राजा अर्जुन कहने लगे, कोई बात नहीं, तुम राजा से कहना कि मैं घर जा रहा हूं, मेरे बदले मेरे स्थान पर मेरा भाई काम करेगा। भोला ने वैसा ही किया। उसने राजा को जाकर सारी बात बता दी कि गांव से मेरा भाई आया है, मेरी पत्नी और मेरी माँ की तबीयत खराब है, मेरे स्थान पर मेरा भाई आपके यहाँ काम करेगा और एक महीने के बाद मैं वापस आ जाऊंगा। राजा ने उसकी मांग स्वीकार कर ली और उसे घर जाने की अनुमति दे दी। अब भोला की जगह पर राजा अर्जुन काम करने लगा। वह रोजाना रात्रि में राजा के कक्ष में पहरा देता था। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, दुनिया में अच्छे लोग लोगों की भी कमी नहीं है जो दूसरों का दुख दूर करने के लिए अपनी जान की बाजी पर लगा देते हैं। राजा अर्जुन स्वयं एक राजा होकर भी दूसरे के स्थान पर नौकरी कर रहा था। वह राजा वीर प्रताप हर रोज आधी रात के समय नगर से बाहर एक देवी के मंदिर में जाता था। वहां एक गर्म तेल की कढ़ाई रखी थी और वह देवी राजा वीर प्रताप को पकड़कर उस तेल की कढ़ाई में डाल देती थी। जब वह उसमें तला जाता था तो वहां से निकालकर खा जाती थी और उसके बाद उसकी हड्डियों को इकट्ठा करके उन पर अमृत छिड़ककर उसे जीवित कर देती थी और उसके बाद एक किलो सोना देकर उसे वापस भेज देती थी। राजा अगले दिन वहीं एक किलो सोना गरीबों को दान में दे देता था। एक दिन राजा अर्जुन ने सोचा कि राजा इतना सोना कहाँ से लाता है।
इसका पता लगाना चाहिए। अब तो आधी रात के वक्त जब राजा वीर प्रताप देवी के मंदिर में गए तो पीछे पीछे राजा अर्जुन भी चला गया और छिपकर सब घटनाक्रम को देखता रहा। सोचने लगा, अरे वाह, इतना कष्ट उठाकर राजा सोना प्राप्त करता है और उसे दान भी कर देता है, क्यों ना इस राजा का कष्ट हमेशा के लिए दूर कर देना चाहिए। यही सोचकर राजा अर्जुन ने अगले दिन एक व्यक्ति से कुछ पकवान इत्र सुगंधित वस्तुएं मंगवाई और तरह तरह के स्वादिष्ट मसाले भी मंगवाए। फिर उसने उन मसालों और पकवानों को अपने पेट को काटकर उसमें भर लिया। जब आधी रात का समय हुआ तो राजा ने अपने कुछ लोगों को बुलाकर राजा वीर प्रताप को मूर्छित करवा दिया और उसकी जगह स्वयं मंदिर में चला गया। रोज की तरह देवी ने उसी तरह पकड़ कर उसे भी तेल की खड़ाई में पटक दिया। जब राजा तल्ला गया तो देवी ने उसे निकालकर उसे खाना शुरू किया। फिर आज तो उस देवी को हर दिन से अधिक स्वादिष्ट मांस लग रहा था। उसे पूरा खाने के बाद देवी ने उसकी हड्डियां एक जगह पर रखी और उन पर अमृत छिड़क कर उसे जीवित कर दिया। उसके बाद देवी ने राजा से कहा, अरे राजा, आज तो तूने मुझे बहुत प्रसन्न कर दिया है, तुम मुझसे जो चाहे वह मांग लो। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण देव मुनि नारद से कहते हैं, हे देव मुनि नारद, तब राजा अर्जुन ने देवी से तीन वर मांगे। पहले वर में अमृत का कलश मांग लिया, दूसरे वर में सोना बनाने वाला यंत्र मांग लिया और तीसरे वर में कहता है कि तुम इस तेल की कढ़ाई को पलट करके चली जाओ और आज के बाद किसी मनुष्य को मत खाना। इस प्रकार देवी राजा अर्जुन को अमृत का कलश और सोना बनाने वाला यंत्र देकर चली गई। इधर राजा अर्जुन राजा वीर प्रताप के पास लौट गया और उसको स्वस्थ कर दिया। रात के एक बज चुके थे जब राजा वीर प्रताप की आंख खुली तो वह एकदम से उठकर देवी के मंदिर की ओर भागने लगा। वहां जाकर देखा तो वहां कुछ भी नहीं था, केवल कढ़ाई उल्टी पड़ी थी। सोचने लगा, आज मैं सोना कहाँ से दान करूंगा, आज मेरी बहुत बड़ी बदनामी होगी, लोग कहेंगे कि राजा के पास ही धन खत्म हो गया। इसी चिंता में राजा वीर प्रताप लौटकर महल में आकर अपने पलंग पर आकर लेट गया। इधर सुबह जब हुई तो राजा के महल के द्वार पर सोना लेने के लिए लोगों की भीड़ जमा हो गई। अब तो राजा बड़ी चिंता में था कि मैं कहाँ से इन्हें सोना लाकर दूं, आज सोना तो मिला ही नहीं। राजा अर्जुन राजा वीर प्रताप की चिंता को समझ गया था। उसने राजा वीर प्रताप से पूछा कि आज आप इतने उदास क्यों हो? तब राजा वीर प्रताप ने अर्जुन को पूरी बात बताई कि मेरे पास सोना ही नहीं है तो दान किसका करूं, आज तक मेरे द्वार से कोई खाली हाथ नहीं गया है। तब अर्जुन ने कहा कि आप चिंता ना करो, लो यह सोना बनाने वाला यंत्र है और मैं मांग लिया है और साथ में अमृत का कलश भी है। राजा वीर प्रताप बड़े हैरान थे कि जो काम आज तक मैं ना कर सका वह हमारे इस नौकर ने कर दिया। राजा वीर प्रताप को संदेह हुआ कि इतना बड़ा काम कोई साधारण मनुष्य नहीं कर सकता।
तब राजा अर्जुन ने अपना सही परिचय दिया कि वह एक नगर का राजा अर्जुन है और मैं एक ब्राह्मणी को जीवित करने के लिए अमृत लेने आया हूँ। आपका दास बनकर दोनों काम हो गए, आपको सोना मिल गया और मुझे अमृत। राजा अर्जुन का नाम सुनकर राजा वीर प्रताप उनसे क्षमा मांगने लगे और उन्हें बहुत धन्यवाद दिया कि आपने हमेशा के लिए मेरा कष्ट दूर कर दिया। आपका जैसा नाम सुना था आप तो वैसे ही हैं। इसके बाद राजा अर्जुन वहां से चला आया और उस ब्राह्मणी के शव पर अमृत छिड़क कर उसे जीवित कर दिया। अब तो वह पहले से अधिक सुंदर और जवान हो गई। सुंदर और जवान स्त्री को पाकर ब्राह्मण देव बड़े प्रसन्न हुए। कुछ दिन तो वह दोनों हंसी खुशी से रहते रहे, लेकिन धीरे धीरे ब्राह्मण देव की स्त्री को बूढ़े पति से नफरत होने लगी। अब तो वह दूसरे पुरुष की कामना करने लगी। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, पति से प्रेम करने वाली पतिव्रता स्त्री तो वह पहले वाली स्त्री थी जो आग में जलकर मर गई थी। जीवित होने के बाद जब वह जवान हो गई तो उसके भाव विचार पतिव्रता वाले नहीं रहे, लेकिन ब्राह्मण देव को तो यही लगता था कि यह उनकी पहले वाली ही औरत है। ऐसा सोचना उनकी भूल थी। उनकी स्त्री ने पड़ोस में रहने वाले एक युवक से प्रेम कर लिया। एक दिन वह स्त्री अपने प्रेमी के साथ घर में ही थी। उसी समय ब्राह्मण देव घर में पहुंच गए। अपनी पत्नी को दूसरे पुरुष के साथ देखकर उस ब्राह्मण ने उसे बहुत डांटा, परंतु उसके स्वभाव में कोई बदलाव नहीं आया। और बदलाव आता भी कैसे, ब्राह्मण तो बूढ़ा था पर उनकी पत्नी जवान थी। एक दिन वह स्त्री अपने पति के भोजन में विष की औषधि देकर अपने प्रेमी के साथ एक दूसरे नगर में चली गई। इधर उसके पति ब्राह्मण की खाने में विष मिलने के कारण से उसकी मृत्यु हो गई। जब अर्जुन राजा ने उसे ब्राह्मण की मृत्यु की खबर सुनी तो उस राजा ने उसे अमृत का कलश लेकर आए और उन्हें जीवित किया। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, फिर उस राजा ने उस ब्राह्मण को समझाया, हे ब्राह्मण देव, जो आयु आपकी भगवान की पूजा पाठ तथा भजन करने की है, उस आयु को आप स्त्री के प्रेम में लगा रहे हैं। दोस्तों, फिर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हर कर्म की एक निश्चित समय सीमा होती है, उसी आयु तक सब कर्म उचित होते हैं। जवान स्त्री को पाकर आपको तो खुशी हुई होगी, पर आपको पाकर उसे बिल्कुल भी प्रसन्नता नहीं हुई होगी। विवाह संबंध मित्रता सदैव समान आयु वालों में ही करना चाहिए। हो सकता है भगवान ने आपको धर्म के मार्ग पर लाने के लिए आपके साथ ऐसा किया हो, आपको ईश्वर की भक्ति में जोड़ने के लिए ऐसा किया हो। दोस्तों, प्रेम से कभी किसी का मन नहीं भरता है।
जितना आप प्रेम में विलीन होगे, प्रेम की अग्नि उतनी ही प्रचलित होती चली जाएगी और एक दिन यह प्रेम आपको ही समाप्त कर डालेगी। मित्रों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देव मुनि नारद, अब तुम्हें तुम्हारे उन चार प्रश्नों के उत्तर बताते हैं कि कौन सी चार परिस्थितियों में स्त्रियों से प्रेम नहीं करना चाहिए। नंबर एक, जब स्त्री बदचलन हो जाए और वह आपका अपमान करने लगे। नंबर दो, जब स्वयं के ऊपर बुढ़ापा आ जाए और आप जर्जर अवस्था को पहुंच गए तो स्त्री और पुरुष को भगवान के प्रति समय व्यक्तित्व करना चाहिए तथा उनकी पूजा पाठ भजन कीर्तन सुनना चाहिए। नंबर तीन, जब स्त्री मर्यादाओं को तोड़कर धर्म का विरोध करने लगे तब स्त्री से प्रेम नहीं रखना चाहिए। नंबर चार, जब स्त्री आपकी बातों का तिरस्कार करने लगे, आपकी बातों पर ध्यान ना दे और वह स्त्री आपको छोड़कर किसी दूसरे पुरुष से प्रेम करती हो तो इन परिस्थितियों में स्त्री से प्रेम नहीं करना चाहिए। मित्रों, वरना जीवन भर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, आशा करते हैं कि यह कथा आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर कथा आप लोगों को अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखे। धन्यवाद।